नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से UDBHAV CLASSES पर। तो आज की हमारी पांचवी क्लास है भारतीय संविधान के लेकर कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। हमारा टारगेट 14 मई के प्री एग्जाम को लेकर है, जो UPPSC का एग्जाम होना है। तो इसी क्रम में ये पांचवा सेशन है। आशा करता हूँ कि पिछले सेशंस की तरह ही इस सेशन को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और अपना प्यार देंगे। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब कर लें। अन्य दूसरे विषयों के भी प्रैक्टिस क्वेश्चंस को हम रेगुलर लेकर आने वाले हैं। तो ज़्यादा समय न व्यतीत करते हुए अपने टारगेट पर फोकस करते हुए आगे की ओर बढ़ते हैं और अपना पहला प्रश्न लेते हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है। तो यहाँ है समवर्ती सूची, कृषि, शिक्षा, पुलिस या रक्षा। तो समवर्ती सूची की अगर हम बात करें तो इसका जिक्र संविधान की सातवीं अनुसूची में किया गया है। ये सब हम जानते हैं अब बहुत अच्छे से कि सातवीं अनुसूची में किया गया है। सातवीं अनुसूची में तीन सूचियां हैं, जिसमें केंद्रीय सूची है, केंद्रीय सूची है, उसके बाद दूसरा राज्य सूची है। तो इसमें से जो क्वेश्चन बना है वो ये बना है कि भाई समवर्ती सूची में इनमें से कौन सा है। तो ऑप्शंस हमारे सामने दिए हुए हैं, कृषि, शिक्षा, पुलिस या रक्षा। तो यहाँ उत्तर जो हो जाएगा हमारा वो क्या होगा, शिक्षा हो जाएगा। उत्तर क्या हो जाएगा, शिक्षा हो जाएगा। इसको बाद में हमने देखा कि जो संघ एवं राज्य दोनों के लिए समान महत्व रखता है शिक्षा। तो प्रारंभ में ये जो था केवल और केवल अगर हम देखें तो केवल और केवल किसमें था, ये राज्य सूची में हुआ करता था। शिक्षा जो है राज्य सूची में हुआ करता था केवल, लेकिन बाद में संघ और राज्य दोनों के लिए इसके समान महत्व को देखते हुए संविधान में बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया 1976 में, 1976 में, और फिर उसके बाद सत्तावन धारा को सत्तावन धारा द्वारा इसे समवर्ती सूची में डाल दिया गया। इसके अतिरिक्त देखें तो कृषि और पुलिस ये राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं। कृषि और पुलिस राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं। समवर्ती सूची में शिक्षा आ ही गया और उसके अतिरिक्त रक्षा जो है वो संघ सूची का एक विषय है। इसके साथ ही अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संविधान के किस संशोधन में वनों को राज्य सूची में, राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया था? तो वही वनों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाया गया, यानी फॉरेस्ट को हम जो देखते हैं वो राज्य सूची में था पहले, लेकिन वह किसमें आ गया है, समवर्ती सूची में आ गया। तो इसके लिए भी यही संविधान संशोधन है हमारा, बयालीसवां संविधान संशोधन जो 1976 यानी 1976 में किया गया और वन को राज्य सूची से स्थानांतरित करके समवर्ती सूची में जो क्रम संख्या है 17 का में लाया गया, 17 का में स्थानांतरित कर दिया गया। तो सातवीं अनुसूची में ही समवर्ती राज्य और संघ सूचियों के बारे में बताया गया है। अगले प्रश्न की ओर, संविधान में भारत के संविधान के अंतर्गत विषय तथा संबंधित सूची के बारे में निम्न युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर दो लिस्ट दी हुई है, सामने एक तरफ जो है सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं और एक तरफ सूची दी हुई है, और किस सूची में है यानी कि जो सेवेंथ शेड्यूल है उससे रिलेट करके तीसरा क्वेश्चन मैंने आपके सामने रखा है। और ये सारे क्वेश्चन कभी ना कभी इन लोक सेवा आयोग के एग्जाम्स में पुटअप हुए ही हैं। जैसे अगर हम इसकी बात करें वन की, तो अभी हमने देखा कि जो वन है, है ना, कौन सा सुमेलित नहीं है हमें बताना है। तो अभी हमने देखा कि जो वन है उसको अभी हाँ, इससे पहले वाला जो क्वेश्चन था हमारा कि समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, तो ये तो भाई बिल्कुल सही है कि वन जो है समवर्ती सूची में आता है। अब शेयर बाजार की बात करें तो रुक जाते हैं। डाकघर बचत बैंक तो हम जानते हैं कि जो डाकघर है वह सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन आता है, पोस्ट ऑफिस। जन स्वास्थ्य, जन स्वास्थ्य की बात करें तो ये राज्य सूची के अंतर्गत ही आएगा। तो यहाँ जो शेयर बाजार वाला कंसेप्ट है ये गलत हो जाता है। शेयर बाजार मुख्य रूप से जो आता है वो किसके अंतर्गत नहीं आता है, ये समवर्ती सूची के अंतर्गत नहीं आता है। तो भारतीय संविधान में अनुच्छेद 245 से 255 के अधीन केंद्र और राज्यों के बीच जो विधायी शक्तियों का विभाजन किया गया है, तो इसी संदर्भ में सातवीं अनुसूची में संघीय, राज्य और समवर्ती सूची का प्रावधान इसमें हमें देखने को मिलता है। तो वहीं अगर हम देखें तो वन जो कि समवर्ती सूची में है, जन स्वास्थ्य राज्य सूची में है तथा शेयर बाजार और जो डाकघर है ये दोनों के दोनों जो हैं आपके संघीय सूची में यानी कि केंद्रीय सूची में शामिल होते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान शिक्षा पर प्रभाव डालते हैं? कौन से प्रावधान शिक्षा पर प्रभाव डालते हैं? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये कि कौन से प्रावधान शिक्षा पर प्रभाव डालते हैं। तो ऑप्शंस पहले स्टेटमेंट्स हैं, राज्य के नीति निर्देशक तत्व दिया हुआ है, ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकाय दिया हुआ है, पांचवी अनुसूची है, छठी अनुसूची है और सातवीं अनुसूची है। तो इनमें से कौन से ऐसे तथ्य हैं जो बिल्कुल सही उत्तर हमें बताना है कि किसमें शिक्षा से संबंधित चीज़ें दिए गए हैं या प्रावधान बताए गए हैं। तो केवल एक दो तीन चार पाँच, एक दो पाँच, एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ जो होगा, तो यहाँ जो आंसर होगा हमारा डी आंसर होगा, यानी कि एक दो तीन चार पाँच। ये सभी के सभी में शिक्षा के कुछ ना कुछ विषयों पर चर्चा की गई है। जैसे डीपीएसपी या राज्य के निदेशक तत्वों की अगर हम बात करें तो इसमें अनुच्छेद 45 में इनके बारे में जिक्र किया गया शिक्षा के बारे में। वहीं शहरी और स्थानीय निकायों की बात करें यानी कि ग्रामीण क्षेत्र में पंचायती राज की बात करें तो दो सौ तैंतालीस छः में बात किया गया है। वहीं शहरी निकायों की बात करें तो दो सौ तैंतालीस ब में इसके बारे में जिक्र किया गया है। तो ये कंसेप्ट हमें देखने को मिलता है किसमें, आ, इन सभी चीज़ों में। तो पांचवी अनुसूची में भी अनुसूचित जो क्षेत्र है, अनुसूचित अनुसूची में शिक्षा के संबंधी प्रावधान किए गए हैं। पांचवी अनुसूची के तहत अनुसूचित क्षेत्रों, अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन के संबंध में भी शिक्षा का प्रत्यक्ष प्रमाण हमें दिखता है। छठी और सातवीं अनुसूची में भी इसी प्रकार के प्रावधान दिखाई देते हैं जो शिक्षा से संबंध रखते हैं। अगला प्रश्न आ जाता है हमारा कि संविधान की प्रस्तावना के बारे में, संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन सही है संविधान की प्रस्तावना के बारे में। तो यहाँ जो ऑप्शंस दिए हुए हैं आपके सामने वो आपको दिख रहे हैं बहुत अच्छे से। समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे। उक्त शब्द 1977 के संशोधन द्वारा जोड़े गए। उक्त शब्द उन्नीस के संशोधन द्वारा जोड़े गए। उक्त शब्द संविधान की प्रस्तावना के अंग नहीं है, संविधान की प्रस्तावना के अंग नहीं है। तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये। तो यहाँ जो क्वेश्चन है कि संविधान की प्रस्तावना के संबंध में सही नहीं है, तो यहाँ जो आंसर होगा हमारा वो क्या होगा कि समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे। क्यों नहीं थे? कि भाई इन्हें जो बाद में जोड़ा गया, कब जोड़ा गया? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, ठीक है, forty second constitutional amendment act 1976 के द्वारा इन्हें जोड़ा गया था, ना तो 1977 में ना ही 1985 में। और ये संविधान का अंग है, संविधान की प्रस्तावना का अंग है कब से? 1976 से, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 से। और यहाँ अगर हम बात कर रहे हैं 1950 दिया हुआ स्टेटमेंट में, जो कि गलत है, लेकिन स्टेटमेंट वाइज यहाँ पर सही हो जाता है कि कौन सा कथन सही है। तो हमारा एक कथन सही है कि समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे, इन्हें प्रस्तावना में कब जोड़ा गया? बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जोड़ा गया। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो कहता है हमारा कि निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म जन्म कुंडली कहा? हमारे संप्रभु प्रजातंत्र, हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली कहा, किसे? प्रस्तावना को। तो ऐसे स्टेटमेंट बनते हैं कि भाई किसने आ, कौन सा स्टेटमेंट दिया, तो हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली का। आंसर क्या होगा यहाँ पर? आंसर होगा के एम मुंशी। तो जो के एम मुंशी हैं, के एम मुंशी ने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली कहा, के एम मुंशी ने। किसने कहा? के एम मुंशी ने। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला स्टेटमेंट, अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित विवादों में से किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया? प्रैक्टिस करते रहना है, क्वेश्चन बड़े आराम से इन सबसे क्रिएट होते रहे हैं आज तक और आगे भी होते रहेंगे। हमें बस फोकस करना है कि हमारी प्रैक्टिस कितनी अच्छी होती है। तो आंसर क्या होगा, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को बड़े ध्यान से देखना है। किसने सर्वोच्च न्यायालय, कौन सा ऐसा विवाद था जिसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया? देखिए एक बात यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो मौलिक संरचना है, मूल संरचना संविधान की, ये कंसेप्ट ही किसमें आया? केशवानंद भारती केस में आया। तो अब यहीं पर ही, इसी केस में ही क्या होता है, केशवानंद भारती केस में ही सर्वोच्च न्यायालय प्रस्तावना को भारतीय संविधान का अंग घोषित करता है या स्वीकार करता है। तो कब वो ये केस का डिसीजन हमें देखने को मिलता है? 1976 में। तो 24 अप्रैल 1976 जो इसकी एक लैंडमार्क डेट है, इस दिन मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया गया उद्देशिका को। सर्वोच्च न्यायालय के शब्दों में अगर कहें तो हमारे संविधान का प्रसाद उद्देशिका में वर्णित बुनियादी तत्वों पर खड़ा है। यदि इनमें से किसी भी तत्व को हटा दिया जाए तो सारा ढांचा ही ढह जाएगा, अर्थात संविधान वही नहीं रह जाएगा, अर्थात अपना व्यक्तित्व व पहचान खो देगा। यानी कि अगर इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि अगर आ, मूल संरचना यानी कि प्रस्तावना को घटा दिया गया, उसे हटा दिया गया, उसमें नकारात्मक बदलाव कर दिए गए, तो संविधान का जो एक ढांचा है वो ढह जाएगा। तो इस कारण जो है प्रस्तावना को संविधान के ढांचे के रूप में स्वीकार किया गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, किस वाद के, यानी वाद यानी विवाद की बात हो रही है, किसी केस की बात हो रही है, कि फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने या उच्चतम न्यायालय ने या सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है, उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है। वेरुवाड़ी, सज्जन सिंह, गोलकनाथ या केशवानंद भारती। देखिए अब ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन क्या है, इससे पहले का जो क्वेश्चन किया केशवानंद भारती, तो केशवानंद भारती केस इस केस के बाद का केस है जो 1973 में सुना गया। लेकिन पहले केशवानंद भारती केस से पहले एक और केस हुआ था जो कि कब हुआ था, 1960 में हुआ था। 1960 आते ही बहुत से लोगों को याद आ गया होगा कि बात हो रही है बेरूबाड़ी केस की। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहले ये घोषित किया कि जो प्रस्तावना है वो संविधान का अंग नहीं है। लेकिन केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 के केस में सुप्रीम कोर्ट ने अपने इसी निर्णय को पलटते हुए ये कहा कि उद्देशिका या प्रस्तावना जो है वो संविधान की मूल संरचना का भाग है, संविधान का एक हिस्सा है। इसी तरह से अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि निम्नांकित में से कौन सा अध्यक्षात्मक शासन आधारभूत है? निम्नांकित में से कौन सा अध्यक्षात्मक शासन आधारभूत है? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये भी, आंसर आना चाहिए भाई सभी का। अगर जो भी लोग देख रहे हैं कमेंट जरूर करते रहें। चलिए तो अगले प्रश्न में इसमें आता है कि भाई ये किसका एक बेसिक रूप है। तो हमें देखते हैं अध्यक्षात्मक यानी कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात हो रही है यहाँ पर। तो यहाँ क्या होगा, एकल कार्यपालिका, एकल कार्यपालिका, ये ध्यान रखना है कि अध्यक्षात्मक यानी कि जो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है यहाँ पर एकल कार्यपालिका होती है, यानी कि सत्ता का केंद्रीकरण होता है, सत्ता का केंद्रीकरण होता है, यानी राज्यों को इतने अधिकार प्राप्त नहीं होते जितना पावर जो है सेंटर को यहाँ पर होती है इस प्रकार के फॉर्म में। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि संविधान लिखित है, जहाँ मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं, जनता को सरकारों को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है, यहाँ राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं। तो प्रश्न बड़ा ही अच्छा है हमारा कि प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है। तो आजकल प्रश्न इसी प्रकार के बन रहे हैं कि भाई आपके फिलोसॉफिकल कंसेप्ट कैसे हैं। तो भाई जैसे इंतजार था notification का, अभी notification भी आ चुका है फॉर्म का, और उसके साथ साथ जो है सिलेबस भी डिस्क्लोज कर दिया गया ऑप्शनल का, जिसको ऑप्शनल को लेकर बहुत ही बड़े पैमाने पर बात चल रही थी कि ऑप्शनल तो अब नहीं है, लेकिन उसकी जगह पर दो नए पेपर जो कि यूपी स्पेशल को लेकर है, और आज यूपी स्पेशल को लेकर भी जो है स्पष्ट डिटेल जो एक सिलेबस होता है वो भी जारी कर दिया गया है। तो प्रश्न लगभग इसी प्रकार के बनते हुए आएंगे और जल्दी यूपी स्पेशल को लेकर भी कुछ प्रश्नोत्तर को लेकर सेशंस को हम लोग लेकर आएंगे। तो बस ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए और शेयर कर दीजिए सेशन को। चलिए, तो क्या है प्रजातंत्र पर आधारित, प्रजातंत्र किस तथ्य पर आधारित है? तो यहाँ जो उत्तर होगा क्या होगा कि जनता को सरकार को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है। तो भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि जनता को सरकारों को चुनने एवं बदलने का अधिकार है, यानी कि जनता अपने मतदान के अधिकार के द्वारा ही अपने प्रतिनिधियों का चुनाव करती है और ये प्रतिनिधि ही शासन सत्ता का संचालन करते हैं, यानी कि जो हमारे नेताजी वगैरह हैं वो हमारे प्रतिनिधि होते हैं। और ये प्रतिनिधि जनता के कल्याण, हालांकि जो कल्याण शब्द है वो वास्तविकता में तो नहीं दिखाई देता है इतना, लेकिन फिर भी जनता के कल्याण एवं शासन संस्था का संचालन सही और उचित तरीके से अगर वो नहीं करते हैं तब जनता चुनाव के समय, जो समय समय पर चुनाव होता है उसके माध्यम से उस सरकार को पराजित करके हटा देते हैं, गद्दी से उतार देते हैं। तो ये कंसेप्ट हमें देखने को मिलता है। चलिए, वास्तविकता कुछ और होती है, लेकिन हमें जो है अपना एग्जाम क्लियर करना है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र का उत्कृष्ट गुण यह है कि वह क्रियाशील बनाता है।
उत्कृष्ट गुण, कि लोकतंत्र का एक उत्कृष्ट गुण क्या है? साधारण पुरुषों और महिलाओं की बुद्धि और चरित्र को, कि वह क्रियाशील बनाता है किसको? साधारण पुरुषों और महिलाओं की बुद्धि और चरित्र को, कार्यपालक नेतृत्व को सशक्त बनाने वाली पद्धतियों को, या गतिशीलता और दूरदर्शिता से युक्त एक बेहतर व्यक्ति को, या समर्पित दलीय कार्यकर्ताओं के एक समूह को। तो यहाँ क्या आंसर होगा? यहाँ आंसर होगा कि भाई जो एक साधारण पुरुष है, साधारण पुरुष और महिलाओं के की बुद्धि और चरित्र को, साधारण पुरुष और महिलाओं की बुद्धि और चरित्र को यहाँ पे उत्कृष्ट बनाता है। तो लोकतंत्र का उत्कृष्ट गुण यह है कि साधारण पुरुषों और महिलाओं की बुद्धि और चरित्र को क्रियाशील बनाता है। लोकतंत्र में सामान्य नागरिकों की समुदाय में पर्याप्त भागीदारी की अपेक्षा की होती है। एक अच्छे नागरिक की सक्रिय भागीदारी स्वस्थ समाज के निर्माण के लिए महत्वपूर्ण है। चूँकि लोकतंत्र को अच्छे नागरिक की ज़रूरत होती है, इसीलिए अच्छे व्यक्ति का विकास करना होता है। तो लोकतांत्रिक नागरिकता एक बौद्धिक कार्य है जिसमें आम लोगों को राजनीतिक मुद्दों और उम्मीदवारों के बारे में निरंतर निर्णय लेने की ज़रूरत होती है और इन निर्णयों के लिए नागरिक जो क्या होते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं, एक दूसरे से सीखते हैं और अपनी बुद्धि का विकास करते हैं। यानी कि एक अच्छे नागरिक की सक्रिय भागीदारी ही स्वस्थ समाज के निर्माण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो नागरिक क्रियाशील रहते हैं एक लोकतंत्र में अलग-अलग रूपों से, राजनीतिक रूप से, सामाजिक रूप से, जिसकी वजह से उनकी उनकी बौद्धिक कार्य करने की क्षमता तीव्र होती है। उत्तर अमेरिका की तरह नहीं, जहाँ पर केवल एक व्यक्ति बैठा हुआ है और उसने कह दिया कि सबके बाल एक जैसे कटने हैं तो सबके बाल एक जैसे कटेंगे। यानी आम नागरिक सोच ही नहीं सकता है कि वो अलग तरीके से बाल कैसे कटवाए या किसी और को नेता कैसे चुने। चलिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है क्या? कि सभी मामलों में अंतिम अधिकार जनता के पास है। भारत में संसदीय शासन नहीं है, भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, राज, भारत राज्यों का संघ है। तो भारत एक गणतंत्र है, इसका जो अर्थ क्या होता है, इसका एक स्पष्ट अर्थ होता है कि भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। देखिए गणतंत्र का मतलब होता है राष्ट्र का प्रधान, यानी राष्ट्र का जो प्रधान है, राष्ट्र का जो हमारा प्रधान है या प्रमुख होता है वो कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। भारत में कौन है? राष्ट्रपति है। तो वो वंशानुगत नहीं है, यानी राष्ट्र का जो प्रधान है वो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से चुनकर आता है। तो हमारे यहाँ भारत में अगर हम राष्ट्र के प्रधान की बात करें तो वह अप्रत्यक्ष रूप से चुनकर आता है। कैसे आता है? अप्रत्यक्ष रूप से चुनकर आता है। किसी भी रूप में हम ये नहीं देखते कि वह क्या है, वंशानुगत है। वंशानुगत मतलब कि उसी फैमिली से बन रहा है बार बार राष्ट्रपति। तो भारत में राष्ट्र का प्रधान अर्थात राष्ट्रपति जो है वो क्या होता है, निर्वाचित होता है और इस प्रकार भारत एक गणतंत्र है। जबकि अगर आप इंग्लैंड में देखेंगे या ब्रिटेन में देखेंगे तो वहाँ जो है राष्ट्रपति नहीं है, किंग या क्वीन है। अभी वहाँ की जो क्वीन थी उनकी डेथ हुई, उसके बाद उन्हीं के वंश के व्यक्ति वहाँ के अब किंग नियुक्त हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं। राष्ट्रीय पंचांग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राष्ट्रीय पंचांग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो सही कथन कौन सा है ये हमें बताना है कि भारतीय राष्ट्रीय पंचांग विक्रम संवत पर आधारित है।
भारतीय राष्ट्रीय पंचांग विक्रम संवत पर आधारित है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है राष्ट्रीय पंचांग को 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। तो यहाँ जो स्टेटमेंट है ये दोनों ये दोनों के दोनों क्या है बेटा, गलत है स्टेटमेंट, इस चीज़ को ध्यान रखना है। ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ साथ देश भर के लिए जो कैलेंडर अपनाया गया था वो विक्रम संवत नहीं था, वो क्या अपनाया गया, शक संवत अपनाया गया। ठीक है, कौन सा कैलेंडर अपनाया गया था, शक संवत को अपनाया गया था। शक संवत पर आधारित है राष्ट्रीय पंचांग, जिसका पहला महीना क्या होता है, चैत्र होता है। चैत्र मास पहला महीना होता है और सामान्य वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन का होता है। तो 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को इसे अपनाया गया था। कब अपनाया गया था ये डेट भी ध्यान रखना है, 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को ये अपनाया गया था। तो इस चीज़ को बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। चैत्र का जो पहला दिन होता है वो 22 मार्च को ही होता है। ठीक है, चैत्र का जो पहला दिन होता है वो 22 मार्च को होता है और अंतिम दिन 21 मार्च को। ये मार्च जो हम ले रहे हैं ये ग्रेगोरियन कैलेंडर के अकॉर्डिंग ले रहे हैं। चैत्र की शुरुआत जो शक संवत का पहला महीना है उसकी शुरुआत ग्रेगोरियन कैलेंडर के 22 मार्च से मानी जाती है, यानी कि 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को इसे अपनाया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं इसी क्रम में कि निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत संसद के एक कानून द्वारा संभव नहीं है? संसद के एक कानून द्वारा संभव नहीं है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि राज्य नए राज्यों का गठन, राज्यों के क्षेत्रों में परिवर्तन, राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन, नए राज्यों का प्रवेश। तो किस अनुच्छेद के अकॉर्डिंग संभव नहीं है? तो संविधान का जो अनुच्छेद तीन है, आर्टिकल थ्री है, उसके तहत संसद के कानून द्वारा संभव नहीं हो सकता है। तो क्या संभव नहीं हो सकता है? तो संभव नहीं हो सकता है नए राज्यों का प्रवेश। जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत नए राज्यों के, के निर्माण, उनके क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन का अगर हम अधिकार देखें, या भारतीय संसद में निहित है, जो कि भारतीय संसद में निहित है, जबकि अनुच्छेद दो के तहत संसद विधि द्वारा भारतीय संघ में नए राज्यों का प्रवेश या उनकी स्थापना कर सकती है, ये बताया गया। तो अनुच्छेद दो में सिंपल सी बात बताई गई है कि राज्यों का निर्माण हो सकता है जो पहले से ही भारत में है, ठीक है, जो कि पहले से ही भारत में कोई क्षेत्र है। इसका आप सीधा सा कंसेप्ट समझ सकते हैं भाई कि भारत में पहले से ही भारतीय कई राज्य हैं, भारतीय इस भारतीय सीमा के अंतर्गत हैं, उन्हीं ये पहले एक राज्य था, इसको तोड़कर ही दो नए राज्य बना दिए गए। क्लियर है? ये तो पहले से ही है, जो कि तीन के द्वारा किया जा सकता है। इसके नाम में परिवर्तन किया जा सकता है, इसके सीमाओं में परिवर्तन किया जा सकता है, ठीक है, इसके क्षेत्रों का निर्माण, नए क्षेत्रों का निर्माण किया जा सकता है। लेकिन अगर बात की जाए कि कोई म्यांमार का क्षेत्र है और उसे भारत में प्रवेश करना है, ठीक है, उसे भारत में प्रवेश में लाना है, तब उस कंडीशन में अनुच्छेद दो का यूज़ किया जाता है, जो कि ये डी के लिए है। जो डी बताया गया है नए राज्यों का प्रवेश, वो अनुच्छेद दो में स्पष्ट होता है। तो यहाँ तक का तथ्य अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न ले लेते हैं, भारतीय संघात्मक व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो ये प्रश्न है और इस प्रश्न का उत्तर आप सभी लोग जरूर दें। भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्यों को संघ से अलग होने का अधिकार नहीं है।
अलग होने की मात्र वकालत करने पर अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की सुरक्षा मिलेगी। देखिए ये क्वेश्चन मैंने रिपीट किया है, पिछले सेशन जिन्होंने देखा है, जिन्होंने पिछला सेशन देखा है उनको वो इसका उत्तर अवश्य जरूर दे पाएंगे, क्योंकि ये मैंने पिछले सेशन, पिछले क्वेश्चन में भी डाला था। बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये। क्या है ये इसमें कि पहला स्टेटमेंट कहता है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्यों को संघ से अलग होने का अधिकार नहीं है, जो कि बिल्कुल सही बात है कि भाई अधिकार नहीं है। भारत, भारत जो है राज्यों के संघ की स्थापना की गई, यानी कि यहाँ पर सीधा सा स्टेटमेंट ये कहता है, ये समझने वाली बात है, जो कि संविधान का अनुच्छेद एक भी कहता है कि भारत जो है वो राज्यों से नहीं बना है, बल्कि राज्यों जो जबकि राज्य का जो निर्माण हुआ है वो भारत से हुआ है, यानी संघ से राज्यों का निर्माण हुआ है, ना कि राज्यों से संघ का निर्माण हुआ है। तो राज्यों के संघ की स्थापना की गई है, जो जिसके अंतर्गत राज्यों को संघ से अलग होने का बिल्कुल अधिकार नहीं है। संघीय संसद ही संघ में नए राज्यों का प्रवेश या उनके स्थापना कर सकती है, यानी कि नए राज्यों का प्रवेश करना, उसकी स्थापना करना कौन कर सकता है? संसद कर सकता है। कोई भी बाहर नहीं निकाला जा सकता, कोई, कोई भी राज्य अगर ये चाहे कि वह भारत से अलग हो जाए तो नहीं हो सकता। वहीं अगर दूसरा बोला गया कि अलग होने की मात्र वकालत करने पर अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की सुरक्षा मिलेगी, तो ये बात गलत है। आप देश को खंडित करने की बात कर रहे हैं, यानी कि अगर कोई ये वकालत करने लगे, शोर मचाने लगे कि नहीं हम इस राज्य को एक नया देश बनाएंगे भारत से अलग करके, तो इसका मतलब क्या है कि देश की अखंडता पर वार है, यानी कि अनुच्छेद एक का उल्लंघन हो रहा है। तो यहाँ पर ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत नहीं आएगा कि अगर आप ये कहें कि हमारा ये बोलना अब हमारी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत आता है, यानी अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत आता है कि हम इस राज्य को एक अलग देश बनाएंगे, जो कि गलत है, जो कि क्या होगा, गलत होगा। यानी कि जब आप उस देश से ही अलग होना चाहते हैं तो आपके पास अभिव्यक्ति की कोई स्वतंत्रता बची ही नहीं, क्योंकि आप उस देश के संविधान को ही नहीं मान रहे। तो यहाँ पर इस वजह से ये गलत हो जाता है। तो स्टेटमेंट जो हमारा ऑप्शन सही होंगे वो क्या होगा, केवल एक सही है इन मामलों में। क्या है, केवल एक जो है सही है। इसके बाद की अगर हम बात करें तो अगला प्रश्न ले लेते हैं भाई तेजी के साथ कि उन्नीस सौ छप्पन के राज्य पुनर्गठन अधिनियम द्वारा कितने राज्य और संघीय क्षेत्रों की स्थापना की गई थी, कितने राज्य और संघीय क्षेत्रों की स्थापना की गई थी। तो यहाँ क्या आंसर होगा, यहाँ आंसर होगा आपका चौदह राज्य और छह संघीय क्षेत्र। उन्नीस सौ छप्पन में जब फजल अली आयोग या राज्य पुनर्गठन आयोग यानी फजल अली की अध्यक्षता में एक राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया था, जिसकी सिफारिश के आधार पर उन्नीस सौ छप्पन में, कब, उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ छप्पन में चौदह राज्यों और छह संघीय राज्यों का निर्माण किया गया था। अगर इससे पहले अगर बात करें तो आंध्र प्रदेश स्वतंत्रता के बाद भाषा के आधार पर गठित पहला राज्य है जो एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को गठित किया गया। एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को गठित किया गया, भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश है। तो वो इन्हीं के पीछे कुछ आ, मांग रही, डिमांड रही, क्षेत्रीय डिमांड रही भाषा के आधार पर, तो उन्हीं चीज़ों को सुलझाने के लिए फजल अली आयोग का गठन किया गया, जिसने उन्नीस सौ छप्पन में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की और उसे अधिनियमित किया गया और फिर उसके बाद चौदह राज्यों और छः संघीय राज्यों यानी केंद्र शासित प्रदेशों का निर्माण किया गया था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक गलत है। गोवा को गोवा को उन्नीस सौ सतासी में पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। गोवा को उन्नीस सौ सत्तासी में पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। वहीं अगर हम बात करें तो दीव खंबात की खाड़ी में एक टापू है। सी, दमन और दीव को भारतीय संविधान के छप्पनवें संशोधन द्वारा गोवा से अलग किया गया। डी, दादरा और नागर हवेली वर्ष 1956 तक फ्रांसीसी औपनिवेशिक का सा, का शासन के अंतर्गत रहे, औपनिवेशिक शासन के अंतर्गत यानी को, कॉलोनियल रूल के अंतर्गत ये रहे। तो ऑप्शंस जो दिए गए हैं इसमें आंसर क्या होगा कि भाई कौन सा गलत है ये पूछा जा रहा है। तो जो गलत होगा वो डी यहाँ पर बिल्कुल गलत होगा आपका कि दादरा और नागर हवेली वर्ष उन्नीस सौ चौवन तक फ्रांसीसी औपनिवेशिक शासन के अंतर्गत रहे। तो मैं यहाँ पे बता दूँ, दादरा और नागर हवेली वर्ष उन्नीस सौ चौवन तक पुर्तगाली शासन के अधीन नहीं, पुर्तगाली शासन के अधीन थे, ना कि फ्रांसीसी शासन के अधीन। तो यहाँ जो स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है वो किसकी वजह से गलत होता है, फ्रांसीसी की वजह से। तो दादरा और नागर हवेली जो थे वो पुर्तगालियों के अधीन थे, ना कि फ्रांसीसियों के अधीन थे। तो ये स्टेटमेंट इस वजह से गलत हो जाता है। बाकी अन्य सभी स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। उन्नीस सौ सतासी में पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया गोवा को। दीव जो है खंबात की खाड़ी में यानी गुजरात के में है, जो कि एक टापू है, और दमन और दीव को भारतीय संविधान के छप्पनवें संशोधन द्वारा गोवा से अलग किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं इसी क्रम में कि सिक्किम भारत का एक राज्य बनाया गया। सिक्किम भारत का एक राज्य बनाया गया तीसवें संविधान संशोधन, बत्तीसवें, पैंतीसवें या बयालीसवें। कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है ये। आंसर क्या होगा, पैंतीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत। तो पैंतीसवें संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर कब हुआ था ये, उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ था। सिक्किम को भारत के एक सहयुक्त राज्य के रूप में शामिल किया गया। फिर उसके बाद अगर हम देखें तो छत्तीसवें छत्तीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पिचहत्तर द्वारा सिक्किम को बाईसवां पूर्ण राज्य के रूप में भारत में दर्जा प्रदान किया गया। तो छत्तीसवें के रूप में पूर्ण राज्य के रूप में दर्जा प्रदान किया गया, पैंतीसवें के रूप में सहयुक्त राज्य के रूप में यानी एसोसिएट स्टेट के रूप में दर्जा प्रदान किया गया था। अगला प्रश्न लेते हैं, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित है? भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित है? तो बहुत अच्छा प्रश्न ये भी अपने आप में, आंसर जरूर दें सभी कि तीन से दस, चार से ग्यारह, पाँच से ग्यारह या छः से ग्यारह। तो बहुत ही आसान और इजी प्रश्न है ये कि आंसर क्या होगा यहाँ पर, आंसर हो जाएगा आपका पाँच से ग्यारह। तो संविधान का भाग दो, कौन सा भाग दो नागरिकता के संबंध में प्रावधान करता है, जिसमें पाँच से ग्यारह के विषय में चर्चा की गई है। अगला प्रश्न ले लेते हैं, भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है। भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है जन्म द्वारा, देशीकरण द्वारा, किसी भूभाग के सम्मिलन द्वारा, भारतीय बैंक में धन जमा करके। तो बहुत ही आसान और सरल प्रश्न ये भी कि आंसर क्या होगा, भारतीय बैंक में धन जमा करके। तो भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955। और इसमें बाद में कई संशोधन किए गए, जैसे अभी हाल ही का संशोधन जो 2019 का नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019, जिसे सी ए ए के रूप में भी जाना जाता है, जिसके बाद काफ़ी भारत में आ, हमें हंगामा भी देखने को मिला। लेकिन आ, ये इस 1955 में ही किया गया संशोधन रहा। तो इसके द्वारा नागरिकता के निम्नलिखित इसमें बताया गया कि नागरिकता कैसे प्राप्त की जा सकती है। एक तो जन्म के द्वारा प्राप्त की जा सकती है, देशीकरण के द्वारा प्राप्त की जा सकती है, रजिस्ट्रीकरण के द्वारा, या रक्त संबंध या वंशानुक्रम के द्वारा, या फिर कोई ऐसा भूभाग क्षेत्र, ऐसा क्षेत्र ज़मीन का जो भारत में शामिल होता है और वहाँ के जो नागरिक, वहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं वो भारत के नागरिक बन जाते हैं। तो भारतीय बैंक में धन जमा करना एक वाणिज्यिक, एक कॉमर्शियल प्रैक्टिस है, व्यवहार है। तो ये नागरिकता प्राप्त करने का कोई तरीका नहीं है। नहीं तो क्या होता कि भाई भारतीय बैंक में कोई भी पैसा जमा करता और वो क्या बन जाता, भारत का नागरिक बन जाता। तो ऐसा थोड़ी होता है। भारत का नागरिक बनने के लिए कुछ चीज़ों, कुछ बातों को फॉलो करना पड़ता है। तो चलिए ये थे आज के हमारे 20 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न जिसको लेकर हमने आज चर्चा की, और ये पांचवा सेशन रहा, यानी कि 20-20 प्रश्नों की श्रृंखला हम रेगुलर लेकर आ रहे हैं। इसकी जल्दी प्लेलिस्ट को मैं एक जगह कर दूंगा, सभी वीडियोस को जो भी लोग देखना चाहते हैं वो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। हालांकि वह सर्च करेंगे तो वो मिल जाएगा हमारे वीडियोस के सेशंस में UDBHAV CLASSES पर। और चाहते हैं कि और अच्छी वीडियोस आपके लिए, और अच्छी क्या इससे अच्छी और क्या हो सकती है, लेकिन और भी विषय की आपकी वीडियोज़ आई लाई जाए, भूगोल, इतिहास, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, इन सभी पर जल्द से ही जल्द जो है वीडियोज़ लाई जाएगी। क्वेश्चन आंसर को ही हम लोग फॉलो करेंगे क्योंकि हमारा एक फोकस है, एक टारगेट है जो कि 14 मई का है और उसी को लेकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो UPPSC और इसके साथ साथ इसी प्रकार के प्रश्न aro aro में भी आते हैं। तो जल्द ही सूचना इस प्रकार की भी है कि aro aro के भी आ, हमें मार्च के अंत तक notification देखने को मिल सकता है। तो तैयारी में लगे रहे हैं, अभ्यास प्रश्न उत्तर में यहाँ तक साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी साथ बनाए रखें। जय हिंद, जय भारत।